नमस्कार, आप सभी सनातनियों को कोटि कोटि नमन। और मैं श्री कृष्ण शास्त्री जी आपको बता दूं कि आज हम नवरात्रि के पंचम दिवस में बैठे और पंचम दिवस की चर्चा करेंगे कि पंचम दिवस हमारा होता है प्रथमम शैलपुत्री चा द्वितीयम ब्रह्मचारिणी तृतीयम चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकम पंचमम स्कंद मातेति। स्कंद माता का आज हमारा दिवस है और स्कंद माता हमारी बहुत ही शांत और स्वरूपाधारणी देवी हैं, हमारी सिद्धात्री देवी हैं और इनके हाथ में चार भुजा वाली देवी हैं। एक हाथ में इनके कमल है, एक में खड्ग है, एक में कार्तिकेय जी बैठे हुए हैं और एक में शस्त्र धारण किया हुआ है इन्होंने। और यह कमल पे भी विराजमान होती हैं, इन्हें पद्मासना के नाम से भी जाना जाता है। यह माता भगवती अभय वर की प्राप्ति कराती हैं, जीवन में सुख शांति समृद्धि देती हैं, ऐश्वर्य देती हैं। और जो भी हमारे सनातनी धर्म के लोग हैं इनकी उपासना करते हैं, उनके जीवन में धन धान की वृद्धि होती है, ऐश्वर्य की वृद्धि होती है। और साथ ही साथ में कार्तिक, कार्तिकेय जी इनके हाथ में बैठे हुए हैं तो पुत्र रत्न की भी प्राप्ति कराती हैं। स्कंद माता जो देवी होती हैं यह अभय वरद प्रदान करती हैं कि जिन जातकों को या जिन देवियों को पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पाती है वह नवरात्रों के शरदीय नवरात्र का पंचम दिवस हमारा पड़ रहा है। हमारा जो पंचम दिवस नवरात्र का शरदीय नवरात्र का वो छह बजकर के पाँच मिनट तक प्रातः काल है और उसी दिन हमारी षष्ठी तिथि लग रही है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि पंचम दिवस की जो नवरात्र है लुप्त नवरात्रा है, क्योंकि उस दिन षष्ठी प्रातः काल लग जाएगी और षष्ठी पूरी रात अगले सुबह तक रहेगी। तो पंचमी षष्ठी एक हो जाने से हमारे सभी भक्तगणों को बता दूं कि पंचम दिवस और षष्ठ दिवस एक साथ होने के साथ ही साथ हमारा जाकर के जो दिवस पड़ रहा है सोमवार के दिन ग्यारह तारीख सोमवार के दिवस हमारी पंचम तिथि लुप्त है जो छः बजकर के पाँच मिनट है और उसी दिन हमारी षष्ठी तिथि छः बज के पाँच मिनट से लेकर के प्रातः काल अगले दिवस मंगलवार को साढ़े चार बजे तक है। तो हमारी पंचमी तिथि और षष्ठी तिथि एक है और दोनों तिथियां एक साथ होने की वजह से चंद्रघंटा कुष्मांडेति चतुर्थकम पंचमम स्कंद मातेति षष्ठम कात्यायनी चा। तो हमारी कात्यायनी देवी का दिन भी हमारा सोमवार को पड़ रहा है। सोमवार को दो तिथियां एक साथ मनाई जाएंगी। तो हमारी जो षष्ठम तिथि की देवी है तो कौन सी है, चलिए बात करते हैं कि प्रथमम शैलपुत्री चा द्वितीयम ब्रह्मचारिणी तृतीयम चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकम पंचमम स्कंद मातेति षष्ठम कात्यायनी चा। तो हमारी पंचमम स्कंद माता और कात्यायनी कात्यायनी देवी का भी सोमवार को पड़ रहा है ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को। ग्यारह अक्टूबर सोमवार के दिवस हमारी चतुर्थ पंचमी और षष्ठी तिथि एक साथ होने की वजह से उस दिन माता भगवती कात्यायनी का दिन पड़ता है। और कात्यायनी माता की उपासना विशेषता उन लोगों को करनी चाहिए जिन बच्चियों की शादी नहीं हो रही है, शादी में विघ्न बाधाएं आ रही हैं। तो पौराणिक मंत्र में दिया गया कि कात्यायनी महामाये महायोगेन धीश्वरी नंद गोप शतम देवम पतिम में कुरुते नमः। यदि हम उस दिन माता भगवती के चरणों में बैठ करके और अपनी पुत्री के लिए, पुत्री स्वतः यह जाप करती है कि कात्यायनी महामाया, हे माँ भगवती जगत जननी कात्यायनी तू महामाया का रूप है। कात्यायनी महामाया महायोगिनी धीश्वरी, योगिनी की योगिनी है, धीश्वरी है, तू साक्षात परब्रह्म परमात्मा की स्वरूपिणी है। महामाया धीश्वरी नंद गोप शतम देवम, हमें कैसा पति चाहिए? नंद गोप। नंद गोप शत कौन से थे? नंद गोप शतम देवम पतिम में कुर्ते नमः। हमें कृष्ण भगवान की तरह, वासुदेव की तरह हमें पति के वर में प्राप्ति हो है माता भगवती। तो बहुत ज़्यादा प्राय कन्या को देखा जाता है कि इस मंत्र को जाप करने से उनके जीवन में शीघ्र विवाह हो जाता है और विवाह उपरांत जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, ऐश्वर्य की प्राप्ति, परस्पर बहुत प्रीति बनी रहती है। और हमारी जो छठवीं माता है कात्यायनी, कात्यायनी माता का स्वरूप क्या है उसमें हम चर्चा करेंगे। हमारी कात्यायनी माता सिर पे सवार हैं और कमल पुष्प भी विराजमान होती हैं और इनके हाथ में अभय वर, अभय वर वरद पुत्र होता है, अभय वरदान होता है और कमल लिए होती हैं और साथ में त्रिशूल लिए होती हैं। चार भुजाओं वाली हमारी कात्यायनी माता होती है, जीवन में अभय वरदान की प्राप्ति कराती हैं। तो जिन पुत्रियों का विवाह नहीं होता वह पुत्रियों की उपासना करती हैं और लाल चंदन की माला से इनका जाप करना चाहिए। और यदि हम पूर्ण श्रद्धा भाव के साथ में कार्य करते हैं और इस दिन हमें अनार का फल जरूर चढ़ाना चाहिए। अनार यदि हम काट करके माता के चरणों में चढ़ाते हैं उसको बीच से चक्कू से, तो हमें वर की प्राप्ति होती है और हमारी मनोकामना प्राप्त होती है। माता भगवती को लाल वस्त्र धारण होती है तो उस दिन हमें लाल वस्त्र धारण करके और श्वेत वस्त्र धारण करके भी हम उपासना कर सकते हैं। पूरे श्रद्धा भाव के साथ हमें उपासना करनी चाहिए और साथ ही साथ माथे पे चुन्नी जरूर रखिए कि अगर हमारी कोई महिला या बेटियां हमारा जाप करती हैं माता भगवती कात्यायनी का। और पुनः मैं आपको मंत्र बता रहा हूं कि कात्यायनी माता को प्रसन्न करने के लिए आपको कौन से मंत्र का जाप करना है। कात्यायनी महामाये महायोगे निधीश्वरी नंद गोपशतम देवम पतिम में कुरुते नमः। इस मंत्र का जाप करने से यदि एक माला, तीन माला, पांच माला यदि आप करते हो तो भगवती का अभय वरदान है कि आपको शीघ्र ही वर की प्राप्ति होगी, सुंदर सुशील और आपका परस्पर प्यार करने, प्रीति करने वाला वर प्राप्त होगा और आपके कार्य में सिद्धि होगी, क्योंकि माता भगवती कात्यायनी शीघ्र ही वर की प्राप्ति कराती हैं और सिद्धि वरदायिनी भी कहलाती हैं। माता भगवती अति प्रसन्न होती हैं, अभय वर की प्राप्ति कराती हैं। तो ऐसी माता भगवती के चरणों में सभी सनातनियों तरफ से शास्त्री जी महाराज का कोटि कोटि नमन। और आप हमारे संस्था चैनल से जुड़े रहिए। आप सभी को चैनल सब्सक्राइब करना है, एस्ट्रोलॉजर कृष्णा शास्त्री जी महाराज के नाम से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ में। आप सभी को और भी विशेष जानकारियों के लिए नंबर दिया जाता है, नंबर भी आप संपर्क करके जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। सभी को कोटि कोटि नमन।